नमस्कार स्टूडेंट्स, UniExams IAS के प्लेटफॉर्म में आप सबका स्वागत है। डेली जो आपका current affairs की क्लासेस आप हम आपके साथ संचालित कर रहे हैं, उसकी आज की श्रृंखला में हम कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक की आपके साथ चर्चा करेंगे, जिसका संबंध प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा से होगा। ठीक है, तो आज तारीख क्या है? तो आज तारीख है 13 फरवरी 2023 और आज के दिन हम कौन-कौन से टॉपिक्स की आपके साथ चर्चा करने जा रहे हैं, तो ये टॉपिक्स आपके समक्ष हैं। सबसे पहले टॉपिक्स को देखते हैं, इनका संबंध प्रारंभिक परीक्षा मुख्य परीक्षा में किस प्रकार से है, इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो आज हम जिस टॉपिक की चर्चा सबसे पहले करेंगे वो एक राज्य की मांग से संबंधित है, जिसका नाम है ग्रेटर टिप्रालैंड की मांग। इसको आप कहाँ से जोड़ सकते हैं? तो जीएस पेपर 2 में आप इसे पॉलिटी से जोड़ सकते हैं या फिर गवर्नेंस के मुद्दे से जोड़कर देख सकते हैं। ग्रेटर टिप्रालैंड की मांग क्या है, इसके संदर्भ में कौन-कौन से मुद्दे महत्वपूर्ण हैं, इन सबको हम इस टॉपिक में समझने का प्रयास करेंगे। ठीक, फिर उसके बाद हम बात करेंगे एक महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संगठन पर, जिसका नाम है FATF, या जिसे हिंदी में कहते हैं वित्तीय कार्रवाई कार्यबल। पिछले काफी समय से जो संगठन है वह चर्चा में बना हुआ है, भारत भी इसका सदस्य है और हाल ही में भारत के संदर्भ में कुछ डेवलपमेंट इसमें देखा गया है। तो वो डेवलपमेंट क्या है, ये संगठन किस प्रकार का है, ये जिस क्षेत्र में कार्य करता है, मुख्य रूप से एंटी मनी लॉन्ड्रिंग आदि के क्षेत्र में वह किस तरीके से कार्य करती है, उसकी कार्यप्रणाली क्या है, इन सब बातों को हम इस टॉपिक के तहत समझने का प्रयास करेंगे। और इसे आप कहाँ से जोड़कर देख सकते हैं, तो एक तो आप इसे जीएस पेपर 2 में आईआर से जोड़कर देख सकते हैं और वहीं दूसरी तरफ जीएस पेपर 3 में इंटरनल सिक्योरिटी, आंतरिक सुरक्षा से भी आप इसे जोड़कर देख सकते हैं। ठीक, फिर उसके बाद हम बात करेंगे एक महत्वपूर्ण योजना की, जिसका नाम है मनरेगा। मनरेगा जो है ग्रामीण विकास के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है और ग्रामीण विकास के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होने के साथ ही प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के दृष्टिकोण से भी ये काफी महत्वपूर्ण है, जिस पर किसी भी साल प्रश्न पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इसमें किस प्रकार के मुद्दे हैं, इसमें हमें किस तरीके से देखे जाने की जरूरत है, इन सब चीजों को हम देखने का प्रयास करेंगे। तो मनरेगा का जो आपका जो टॉपिक है उसे हम प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से, जो गवर्नमेंट स्कीम्स वगैरह पूछी जाती हैं उसके दृष्टिकोण से भी आप इसे देख सकते हैं। साथ ही जीएस पेपर 3 में अर्थव्यवस्था, ग्रामीण विकास और जीएस पेपर 2 में गवर्नेंस के दृष्टिकोण से भी आप इसे देख सकते हैं। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद रखना है। फिर उसके बाद हम बात करेंगे बाबासाहेब डॉ. भीमराव अंबेडकर जी की, जो प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा दोनों में ही इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो इसे आप कहाँ से जोड़कर देख सकते हैं? तो जीएस पेपर वन में जो आपका मॉडर्न हिस्ट्री का जो सेक्शन होता है, आधुनिक भारत का जो आपका सेक्शन होता है, उससे आप इसे जोड़कर देख सकते हैं। फिर उसके बाद हम बात करेंगे प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से एक महत्वपूर्ण दिवस की जो आज है, यानी विश्व रेडियो दिवस। ठीक है, तो आज विश्व रेडियो दिवस है। इसके संदर्भ में हम भारत में मुख्य रूप से जो सरकारी रेडियो आदि की स्थिति को बेहतर किए जाने के लिए सरकार ने एक नई योजना को मंजूरी दी है, एक नई स्कीम को जो मंजूरी दी है, उसको हम समझने का प्रयास करेंगे, जिसका नाम है बाइंड स्कीम। क्या नाम है? बाइंड स्कीम। तो बाइंड स्कीम को हम समझेंगे क्योंकि इससे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है प्रारंभिक परीक्षा में। ठीक है, तो कुल मिलाकर ये टॉपिक हैं जिनकी हम एक एक करके आपके साथ चर्चा करने जा रहे हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहला टॉपिक मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा। यह जो टॉपिक है यह एक यूनिक राज्य की, एक अलग प्रकार के राज्य की मांग से संबंधित है, जिसका नाम है ग्रेटर टिप्रालैंड। ठीक है, इसे ग्रेटर टिप्रालैंड को इस तरीके से भी लिखा जाता है, तो दोनों तरीके से आप इसे लिख सकते हैं, टिपरालैंड या तिपरालैंड। और ये किससे संबंधित है, इसमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं, उसको हम समझेंगे। जैसे कि सबसे पहले तो हम इसी बात को समझेंगे कि भाई ये तिपरालैंड आखिर है क्या, ग्रेटर टिपरालैंड क्या है, ये कहाँ अवस्थित है, कौन से राज्य में इसकी मांग की जा रही है, भारत के कौन से भौगोलिक क्षेत्र से संबंधित है, इसकी मांग की पृष्ठभूमि किस प्रकार की है, आखिर क्यों इस प्रकार के ग्रेटर टिपरालैंड की मांग की जा रही है, भारत में संवैधानिक दृष्टिकोण से राज्य निर्माण की प्रक्रिया के संदर्भ में जो प्रमुख संवैधानिक अनुच्छेद हैं वो किस प्रकार के हैं, उनमें किस प्रकार की व्यवस्था की गई है, उसमें केंद्र सरकार अथवा संसद या राज्यों को किस प्रकार का अधिकार प्राप्त है और इसके संदर्भ में किस प्रकार के कार्य को किए जाने की आवश्यकता है। ये कुछ ऐसी महत्वपूर्ण बातें हैं जो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे इस ग्रेटर तिपरालैंड वाले टॉपिक में। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले तो इसका कॉन्टेक्स्ट देख लेते हैं। आज के द हिंदू में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है और वहां पर एक त्रिपुरा का क्षेत्र है, ठीक है, आप तो जानते ही हैं भारत के पूर्वोत्तर के क्षेत्र में त्रिपुरा नाम का एक राज्य है और वहां पर 2019 में, ठीक है, वहां पर 2019 में एक राजनीतिक दल की स्थापना हुई जिसका नाम है तिपरा मोथा। ठीक, तिपरा मोथा क्या है? तो एक राजनीतिक दल है और इस राजनीतिक दल के द्वारा 2019 में इसकी स्थापना के बाद से ही लगातार त्रिपुरा के क्षेत्र में ही एक पृथक राज्य, यानी त्रिपुरा के क्षेत्र से अलग करके एक पृथक राज्य की स्थापना की बात की जा रही है, जिसको वो ग्रेटर टिप्रालैंड की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो कॉन्टेक्स्ट क्या है, कॉन्टेक्स्ट आप एकदम समझिए। 2019 में स्थापित की गई एक पार्टी है जिसका नाम है तिपरा मोथा। इस पार्टी के द्वारा त्रिपुरा के भीतर से तिपरा लैंड की बात की जा रही है और कहा जा रहा है कि आपको जो है इसको स्थापित करना है। ठीक, तो ग्रेटर तिपरा लैंड की मांग कहां से संबंधित है? तो सबसे पहली बात तो आपको ये समझना है कि ये भारत के पूर्वोत्तर के राज्य त्रिपुरा से संबंधित है। ठीक, दूसरी बात, इसकी मांग कौन कर रहा है? तो 2019 में गठित एक राजनीतिक दल है जिसका नाम है तिपरा मोथा। अगर इसका फुल फॉर्म देखें तो इसे कहा जाएगा त्रिपुरा स्वदेशी प्रगतिशील क्षेत्रीय गठबंधन या फिर Tripura indigenous progressive regional alliance, यानी तिपरा शॉर्ट में हो गया तिपरा, फुल फॉर्म हो जाएगी Tripura indigenous progressive regional alliance. ठीक, इसकी जो स्थापना हो त्रिपुरा के जो पहले जो वहां पे राजवंश हुआ करता था माणिक्य राजवंश, उस राजवंश के अंतिम शासक जो रहे थे उनके पुत्र जी के द्वारा इस राजनीतिक दल की स्थापना की गई है, जिनका नाम है प्रद्योत विक्रम, ठीक, माणिक्य देव वर्मा। और ये लगातार जो है राजनीतिक दल की स्थापना किए जाने के बाद से ही इन्होंने बहुत सारे स्वदेशी आप कह सकते हैं समुदायों को अपने साथ मिला लिया है और लगातार जो है वो इसकी मांग को कर रहे हैं। ठीक, इसके माध्यम से उन्होंने जो है 2019 में जब इस राजनीतिक दल की स्थापना की, उसके बाद इन्होंने कुछ राजनीतिक सफलताएं भी अर्जित की हैं। जैसे कि 2021 में जब वहां पे एक प्रकार के स्थानीय निकाय के चुनाव हुए जिसका नाम है Tripura tribal areas autonomous district council. ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे क्या है। तो एक स्थानीय निकाय है, इस स्थानीय निकाय के जब चुनाव हुए तो ये जो तिपरा मोथा दल है इसको काफी अच्छी सफलता हासिल हुई और इसमें जो सीटें हैं 28 सीटों में से 18 पे जो है इन्होंने सफलता अर्जित की। उसके बाद से ही लगातार जो है अपने राज्य की मांग को आगे बढ़ा रहे हैं और ये विषय जो है काफी संवेदनशील हो चला है। ठीक है, तो इसका कॉन्टेक्स्ट होपफुली आपको समझ में आया होगा। सबसे पहली बात मैंने आपको बता दी, तिपरा लैंड की मांग कहां से संबंधित है, तो त्रिपुरा राज्य से संबंधित है। कब से चर्चा में आ रही है, तो 2019 के बाद से ही एक राजनीतिक दल की स्थापना के बाद से ये लगातार चर्चा में बना हुआ है। इस राजनीतिक दल के द्वारा तिपरा लैंड की बात को किया जा रहा है। ठीक, अब इसी को थोड़ा सा आगे देखते हैं। सबसे पहले तो हमें त्रिपुरा राज्य की भौगोलिक अवस्थिति को समझने की जरूरत है ताकि हम ग्रेटर टिप्रालैंड की मांग की पृष्ठभूमि को समझ सकें। ठीक, देखिए ये आपके समक्ष जो है त्रिपुरा राज्य को दर्शाया गया है। अगर आप त्रिपुरा राज्य की भौगोलिक जो बाउंड्री है, जो भौगोलिक सीमा है, ज्योग्राफिकल बाउंड्री है, उसको आप समझने का प्रयास करेंगे तो आप ये पाएंगे कि त्रिपुरा राज्य भारत में एक ऐसे राज्य के रूप में विद्यमान है जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी बांग्लादेश है, इसके दक्षिण में इधर की तरफ भी बांग्लादेश है, यहाँ पे पश्चिम की तरफ भी बांग्लादेश है और यहाँ पे आप देख सकते हैं उत्तर की तरफ भी बांग्लादेश है। तीन तरफ से जो है बांग्लादेश से घिरा हुआ है। और भारतीय राज्यों की अवस्थिति के आधार पर देखें तो देखिए इसकी जो सीमा है वो असम से मिलती दिखाई देती है आपको, और साथ ही मिजोरम को भी आप इसमें देख सकते हैं। ठीक, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या है? सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि किस तरीके से यह जो है तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, इसी से जो है थोड़ी सी समस्याएं पैदा हुई हैं। ठीक, अगर मैं इसको ऐतिहासिक दृष्टिकोण से आपको समझाने का प्रयास करूं तो आप ये जानेंगे कि जो त्रिपुरा राज्य है वह थर्टीन सेंचुरी के एंड से ही, तेरहवीं शताब्दी के अंत से जब तक इसका भारतीय संघ में विलय नहीं हो गया 1949 तक, तब तक ये एक विशेष राजवंश के द्वारा शासित किया जा रहा था। और इस विशेष राजवंश का नाम था माणिक्य वंश। क्या नाम था? माणिक्य वंश। यह जो है माणिक्य वंश के द्वारा शासित एक राज्य था। फिर उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पे ग्रेटर टिप्रालैंड की मांग क्यों उपस्थित हुई, तो यहाँ की आपको जनजातीय प्रोफाइल देखने की आवश्यकता है। यहाँ पर जो अनुसूचित जनजातियों की जो अवस्थिति है, जो उनकी संख्या है, उसके आधार पर जो है मांग देखी जा रही है। ये कहा जा रहा है कि मुख्य रूप से 1947 और उसके बाद जब त्रिपुरा का जो क्षेत्र है उसका जब भारतीय संघ में विलय हुआ और उसके पश्चात जो जनजातीय अवस्थिति है उसकी डेमोग्राफी में, जनसांख्यिकी में काफी रेडिकल चेंजेस देखे गए हैं। इसको किस आधार पर कहा जा रहा है? तो जनगणना के आधार पर कहा जा रहा है। यह दावा किया जा रहा है कि जो त्रिपुरा में जो जनजातीय प्रोफाइल है, जिसमें जो वहां की 19 अधिसूचित अनुसूचित जनजातियां हैं, उसमें सबसे बड़ी जो जनजाति है वो त्रिपुरी जनजाति है। कौन सी बड़ी जनजाति है? तो त्रिपुरी जनजाति है, जिसे तिपरा या टिपराज भी कहा जाता है। अब आप समझ पा रहे होंगे तिपरा लैंड की बात कहां से आई है। ठीक है, तो तिपरा या त्रिपुरी जो जनजाति है उसके आधार पर ही ये जो है त्रिपुरा लैंड की बात कर रहे हैं। हालांकि इनकी जो मांग है वो समावेशी भी है। क्यों? क्योंकि ये त्रिपुरा लैंड में अवस्थित सभी समुदायों की बात कर रहे हैं, जिसके चलते इनको व्यापक समर्थन हासिल हुआ है। तो इसमें क्या कहा जा रहा है? इसमें यह कहा जा रहा है, हम आगे देखेंगे कि किस प्रकार से जब त्रिपुरा जब भारतीय संघ में विलय हुआ तो 1950s के बाद जब तक बांग्लादेश का निर्माण नहीं हुआ तब तक बड़ी मात्रा में बांग्लादेश के क्षेत्र से बहुत सारे बंगाली मूल के लोग जो हैं वो त्रिपुरा में आकर बसे। और इसके चलते क्या हुआ कि त्रिपुरा की जो जनजातीय प्रोफाइल है, जो वहाँ के रहने वाले जनजातीय लोग हैं, उनकी संख्या जो है कम होती जा रही है और इसकी तुलना में बंगाली मूल के लोगों की संख्या बढ़ रही है। तो उनके समक्ष एक प्रकार का पहचान का संकट सा खड़ा हो गया है और वो लगातार इस बात की मांग को कर रहे हैं कि यदि आपको हमें सुरक्षित रखना है, यदि हमारी पहचान सुरक्षित रखनी है, तो हमें जो है अब एक पृथक राज्य की आवश्यकता है। ठीक है, तो किसी ना किसी रूप में आप इसे निर्जातीयता से जोड़ सकते हैं, एथनिसिटी से जोड़ सकते हैं। ठीक है, इसे किससे जोड़ सकते हैं? तो इसको एथनिसिटी से जोड़कर देखा जा सकता है। किसे जोड़ा जा सकता है? तो निर्जातीयता से, एथनिसिटी से जोड़कर देखा जा सकता है।
जिसमें सबसे बड़ी जो जनजाति है वो त्रिपुरी, जिसे त्रिपुरा भी कहा जाता है, और उसके बाद जो जनजाति है तो त्रिपुरी के बाद ब्रू या रियांग जनजाति का महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक है, अगर ये आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि जनजातीय प्रोफाइल में तीन महत्वपूर्ण जनजातियां कौन सी हैं, तो किस किस का नाम याद रखेंगे? एक हो जाएगा त्रिपुरी या त्रिपुरा, दूसरी हो जाएगा ब्रू या रियांग, और तीसरी हो जाएगी जमातिया। इसमें सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो संख्या के आधार पर सबसे बड़ी जनजाति त्रिपुरी या त्रिपुरा है, फिर उसके बाद ब्रू या रियांग का स्थान है, और फिर उसके बाद जमातिया का स्थान है। ठीक, अभी जो ग्रेटर टिप्रालैंड की मांग है उसका ओरिजिनेशन किस प्रकार से है, उसकी उत्पत्ति किस प्रकार से है? तो उत्पत्ति इस प्रकार से है कि जो यहाँ की जनजातियां हैं उनका ये कहना है कि मुख्य रूप से भारतीय संघ में त्रिपुरा के विलय के पश्चात जिस प्रकार से बंगाली लोगों का आगमन इस क्षेत्र में हुआ है, आपको बता दिया मैंने, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, तो 1950 से लेकर 1971 और उसके बाद के कालों में जिस तेजी से बांग्लादेश से लोग यहाँ पर आए, उससे क्या हुआ है तो जनजातीय प्रोफाइल काफी तेजी से बदली है। और ये चीज जो है आंकड़ों के माध्यम से उन्होंने दर्शाने की मांग की है कि किस तरीके से उसके समक्ष पहचान का संकट खड़ा हो गया है। ठीक, तो ग्रेटर टिप्रालैंड की मांग का आधार यही है कि डेमोग्राफी में बदलाव के संबंध में स्थानीय समुदायों की चिंता बनी हुई है, और स्थानीय समुदायों का कहना है कि यदि अभी से हस्तक्षेप नहीं किया गया तो आगे चलकर समस्या बनी रह सकती है। ठीक, अब इसमें देखिए, अब मैं आपको त्रिपुरा लैंड की अगर मान लीजिए भौगोलिक अवस्थिति दर्शाने का प्रयास करूं तो वही जो त्रिपुरा का मैप है उसी में आपको जो है ये जो हल्का पीले कलर का जो आप देख सकते हैं क्षेत्र, वह जो है त्रिपुरा लैंड के एक एरिया को दर्शाता है। ठीक है, त्रिपुरा लैंड के एक एरिया को दर्शाता है और इसमें त्रिपुरा का दो तिहाई से अधिक भाग शामिल है। ठीक है, त्रिपुरा का दो तिहाई से अधिक भाग शामिल है। ठीक, तो इसके संदर्भ में जो त्रिपुरा मोथा दल है उसका क्या कहना है? उसका यह कहना है कि हमें जो है अपने जनजातीय संरक्षण के लिए, अपने अधिकारों के संरक्षण के लिए जो है एक पृथक राज्य की आवश्यकता है। और उसमें वो इस बात की मांग कर रहे हैं कि केवल और केवल हम अपनी ही बात नहीं कर रहे, अपितु उनका यह कहना है कि जो त्रिपुरा लैंड में रहने वाली जितनी भी जनजातियां हैं, जितने भी स्थानीय समुदाय हैं, सबकी रक्षा हम करना चाहते हैं, इसके लिए हमें इसको चाहिए। ठीक, तो ना केवल मूल निवासियों के लिए बल्कि जो ये क्षेत्र है इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा, त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद, इस क्षेत्र में निवास करने वाले सभी समुदायों के लिए उन्होंने एक अलग मांग की है, जिससे ये समावेशी हो गई है, यानी इसे ज्यादा से ज्यादा वर्गों का समर्थन मिल रहा है। ठीक, अब यहाँ पे क्वेश्चन ही उठता है कि आखिर ये जो जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त परिषद है जिसका संबंध त्रिपुरा से है, उसका प्रावधान किस प्रकार का है। ठीक, तो बात हो रही है त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद से। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था कि ये जो पॉलिटिकल पार्टी है त्रिपुरा मोथा, इसको सबसे ज़्यादा कामयाबी कब मिली? तो इसको सबसे ज़्यादा कामयाबी 2021 में मिली और 2021 में तब मिली जब इसने त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद का चुनाव लड़ा और निर्वाचित सीटों में से अधिकांश को उन्होंने जीता। ठीक, तो इसी से वो लगातार मांग कर रहे हैं कि आप ऐसा करिए कि ये जो त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद है इसी को त्रिपुरा लैंड के रूप में हमें दे दीजिए और कुछ आसपास के क्षेत्र भी जो है उन्होंने इसमें शामिल करने की मांग को किया है जहां पे स्थानीय समुदायों का निवास है। ठीक, इससे मांग की जटिलता थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद के संदर्भ में कुछ फैक्ट्स आपको ध्यान रखने हैं, जैसे कि इसका जो गठन है वो 1985 में किया गया और ये किससे संबंधित है? तो संविधान की छठी अनुसूची से संबंधित है। ठीक है, संविधान की छठी अनुसूची के तहत मुख्य रूप से कोशिश की जाती है कि किसी राज्य विशेष में रहने वाली जो आप कह सकते हैं कि जो स्थानीय जनजातियां हैं या फिर स्थानीय समुदाय हैं उनके हितों की रक्षा करने के लिए कार्य किया जाए और इसके लिए उन्हें स्वायत्त क्षेत्रों को प्रदान किया जाता है, स्वायत्त जिला परिषदों को प्रदान किया जाता है, जिसमें स्थानीय आधार पर उन्हें काफी शक्तियां प्रदान की जाती हैं। इसीलिए त्रिपुरा की स्थानीय जनजातियों की अधिकारों की रक्षा करने के लिए इस प्रकार के त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद की स्थापना 1985 में की गई। ठीक है, संविधान की सची सिक्स्थ अनुसूची के तहत, सिक्स्थ शेड्यूल के तहत इसका उद्देश्य क्या था? तो नाम से ही आप देख सकते हैं, जनजातीय क्षेत्र में रहने वाले लोगों के हितों की रक्षा करना, ठीक, उनके अधिकारों का संरक्षण करना, उनकी सांस्कृतिक विरासत को बढ़ावा देना और साथ ही साथ उनके विकास को भी सुरक्षित करना। ठीक, इसको करने के लिए इनको व्यापक प्रकार की विधायी शक्तियां दी गई हैं, यानी कानून निर्माणकारी शक्तियां दी गई हैं, उनको कार्यकारी शक्तियां दी गई हैं, यानी वो खुद से खुद को गवर्न कर पाने की शक्ति रखते हैं। इसके अलावा जो ये वाला क्षेत्र है वो राज्य के भौगोलिक क्षेत्र का लगभग दो तिहाई हिस्सा कवर करता है। मैंने आपको पहले ही बताया ग्रेटर टिप्रालैंड की मांग का संबंध इसी क्षेत्र से है। जो त्रिपुरा मोथा दल है उनका कहना है कि ये जो पूरा जनजातीय क्षेत्र है इसको आप अलग राज्य बना दीजिए और आसपास के जो जनजातीय क्षेत्र हैं, जो इसके आसपास के क्षेत्र हैं, उसको भी इसमें शामिल कर दीजिए। तो इससे जो है स्थिति और जटिल हो जाती है। ठीक, ये जो परिषद है इसमें जो है 30 सदस्य शामिल हैं, जिसमें 28 सदस्य जो हैं वो निर्वाचित होते हैं और दो को जो है राज्यपाल के द्वारा मनोनीत किया जाता है। ठीक है, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया था 28 सदस्य जो हैं वो निर्वाचित हो रहे हैं और 28 में से ज्यादातर सीटें जो हैं त्रिपुरा मोथा दल के द्वारा जीती गई, इसलिए वो अपनी मांग को और ज्यादा बेहतर तरीके से उठा पाने की अवस्थिति में है। ठीक, अब इसमें आरक्षण भी दिया गया है जो त्रिपुरा की विधानसभा में है, जिसमें 60 विधानसभा सीटों में से 20 सीटें जो हैं वो अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित की गई हैं। ठीक, अब त्रिपुरा मोथा दल की मांग क्या है? तो त्रिपुरा मोथा दल का कहना है कि जो पूरा जो जनजातीय स्वायत्त जिला परिषद का क्षेत्र है, ठीक, त्रिपुरा जनजातीय क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद का जो क्षेत्र है, इसको आप एक अलग राज्य बना दीजिए ताकि आदिवासी समुदाय के अधिकारों की रक्षा की जा सके। ठीक, तो इससे जो है लगातार चर्चा में आ गया है। अब देखिए इसके संदर्भ में कुछ और बातें आप देख लेते हैं। तो देखिए दो बातें और आपको ध्यान रखनी है, तीन बातें। पहली चीज तो आपको ये ध्यान रखना है कि क्या कुछ और भी ऐसी मांगे हैं जो पूर्वोत्तर में देखी जा रही हैं, तो बिल्कुल है। दूसरी बात, भारत में राज्य के संदर्भ में प्रावधान किस प्रकार का है, अनुच्छेद दो और तीन आपको ध्यान रखने हैं। और इसमें क्या किया जाना चाहिए, क्या मांग लेना चाहिए, क्या नहीं माना जाना चाहिए, क्या करें। ठीक, अगर मान लीजिए इससे संबंधित एक मेंस का क्वेश्चन आए जो हम आंसर राइटिंग के दौरान आपको देंगे और आपसे ये पूछा जाए कि क्या भारत में जो पूर्वोत्तर आदि के क्षेत्रों में विद्यमान राज्यों में से नवीन राज्यों की मांग जो की जा रही है, क्या उसको मांग लेना, क्या उसको एक्सेप्ट किया जाना चाहिए, क्या उसको स्वीकार कर लिया जाना चाहिए, और अगर मान लीजिए उसको नहीं स्वीकार किया जाता है तो किस प्रकार का समाधान प्रस्तुत किए जाने की आवश्यकता है। ठीक है, तो नए राज्यों की मांग से संबंधित क्वेश्चन आप इसमें अनुमानित कर सकते हैं, पूछा जा सकता है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि पूर्वोत्तर भारत में नवीन प्रकार के राज्यों को बनाए जाने की कुछ और मांगों के उदाहरण क्या हैं। तो सबसे फेमस उदाहरण तो ग्रेटर नागालिम की मांग है। इसमें क्या है, तो इसके बारे में आपको पता होगा, National Socialist Council of Nagaland, Isak Muivah गुट, इसके द्वारा काफी लंबे समय से मांग की जा रही है कि नागालैंड के क्षेत्र के आसपास रहने वाली नागा जनसंख्या जो म्यांमार में विद्यमान है, उन सब के क्षेत्रों को मिलाकर आप जो है एक बड़ा नागालिम का क्षेत्र बना दीजिए, यानी एक ग्रेटर नागालिम बनाइए जिसमें अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, असम और म्यांमार के हिस्से भी शामिल हो। ठीक है, इस मानचित्र में आप इसे देख सकते हैं। ग्रेटर नागालिम की जो मांग है वो National Socialist Council of Nagaland Isak Muivah गुट के द्वारा की जा रही है, जिसमें नागालैंड के साथ ही दूसरे राज्यों के बहुत सारे भागों को भी शामिल किया गया है, जिसमें शामिल हैं असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और म्यांमार। क्या क्या है? असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और म्यांमार। ठीक है, तो ये क्षेत्र जो है जो ब्राउन कलर में दिखाया गया है वो इसमें शामिल है। ठीक है, तो ग्रेटर नागालिम की मांग जो है वह भी एक महत्वपूर्ण मांग है जो लगातार देखी जा रही है। इसके अलावा असम के क्षेत्र में बोडोलैंड की मांग भी जो है इसमें इंपॉर्टेंट है। असम के क्षेत्र में बोडोलैंड की मांग जो है वह भी इंपॉर्टेंट है, यह भी आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा मेघालय के क्षेत्र में जो जनजातीय स्वायत्त क्षेत्र हैं, ठीक है, मेघालय के क्षेत्र में जो जनजातीय स्वायत्त क्षेत्र हैं उनको भी कार्व आउट करके यानी अलग करके एक पृथक मांग किए जाने की बात की जा रही है, उसको भी आपको ध्यान रखना है। तो ग्रेटर नागालिम, बोडोलैंड, इसके अलावा तिपरालैंड। ये तीन मांगे तो कम से कम आपको ध्यान रखनी है जो कहां से संबंधित हैं, तो पूर्वोत्तर के क्षेत्र से संबंधित हैं। और भी बहुत सारी मांगे हैं, फिलहाल आपको इतनी याद रखनी है कम से कम। ठीक, अब भारत में जो संवैधानिक प्रावधान है वो किस प्रकार के हैं नए राज्य बनाने के संबंध में, तो संसद के पास एक नया राज्य बनाने की जो शक्तियां हैं उसके संदर्भ में दो अनुच्छेद महत्वपूर्ण हैं। ठीक, एक है अनुच्छेद दो और दूसरा है अनुच्छेद तीन। ठीक है, अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन। तो जो अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन है उनका संबंध किससे है, तो अनुच्छेद दो कहता है कि संसद को यह शक्ति होगी कि वो नए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों आदि की स्थापना को कर सके। और इस अनुच्छेद के तहत मुख्य रूप से 1975 में, 1975 में सिक्किम राज्य को इसमें भारत संघ में स्थापित किया गया था। ठीक, अनुच्छेद तीन भी जो है संसद को एक शक्ति देता है कि वह नए राज्यों का गठन कर सकती है या फिर मौजूदा राज्यों की सीमा आदि में परिवर्तन को कर सकती है। ठीक है, ये चीज आप ध्यान रखेंगे। अनुच्छेद दो और अनुच्छेद तीन, इन दोनों का संबंध किससे है, तो नए राज्यों की स्थापना अथवा निर्माण से है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। और इसमें शक्ति सबसे ज्यादा किसको दी गई है, तो संसद को। ठीक, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पे मेंस का एक क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया कि इसमें हमें क्या किए जाने की आवश्यकता है। अगर मान लीजिए आपसे पूछ लिया जाए कि जब पूर्वोत्तर में अलग-अलग राज्यों की मांग देखी जा रही है उसके संदर्भ में किस प्रकार के विचार को प्रस्तुत किया जाना चाहिए, क्या सबको आप रिजेक्ट कर देंगे, क्या उसको आप एक्सेप्ट करेंगे, क्या करेंगे, ये बताइए। तो आप इस पर कुछ सुझाव दे सकते हैं। आप ये कह सकते हैं कि राजनीतिक आधार पर कोई पॉलिटिकल पार्टी बनाकर किसी प्रकार के नवीन राज्य की मांग किया जाना कोई नई बात नहीं है, बहुत लंबे समय से ऐसी मांग की जा रही है। लेकिन अगर हम सब मांगों को पूरा करता रहे तो बात ये होगा कि भारत में पचास से ज़्यादा राज्य हो जाएंगे, सैकड़ों राज्य हो जाएंगे, तो क्या हम सबको मान लें? तो हमें ये चीज़ ध्यान रखनी होगी कि केवल और केवल राजनीतिक विचारों के आधार पर हमें कार्य करना नहीं होगा। राजनीतिक आधार पर की जाने वाली मांग को पूर्ण रूप से स्वीकार नहीं किया जा सकता, अपितु इसमें हमें आर्थिक और सामाजिक व्यवहार्यता को प्राथमिकता देनी होगी। जैसे कि तिपरालैंड के बारे में, तिपरालैंड के बारे में आप ये कह सकते हैं कि जब वहां पे पहले से ही तिपरालैंड के पूरे क्षेत्र में जब हमने एक जनजातीय स्वायत्त जिला परिषद का क्षेत्र बना रखा है, वहां पर वहां के लोग जो हैं, वहां के रहने वाले लोग हैं, उनको विधायी शक्तियां भी दी गई हैं, कार्यकारी शक्तियां भी दी गई हैं, वहां की जो त्रिपुरा की विधानसभा है वहां पे उसको आरक्षण भी दिया गया है। कोशिश ये की गई है कि हम जो है वहां के अधिकारों की रक्षा कर सकें, जो सांस्कृतिक विरासत है उनकी रक्षा कर सकें, इसके लिए व्यापक प्रकार का विकेंद्रीकरण भी किया गया है। तो फिर अलग राज्य की मांग करना बहुत सही नजर नहीं आता है, अपितु जो विद्यमान जनजातीय स्वायत्त क्षेत्र हैं उसी में और कुछ सुधार किए जा सकते हैं। हमें यह भी देखना होगा कि जो राज्य बनाने की मांग की जा रही है क्या उनकी वायबिलिटी है, क्या वो वास्तव में खुद को सस्टेन कर सकते हैं। अगर मान लीजिए उनको खुद को एक राज्य बना दिया जाए तो क्या वो खुद से अपने संसाधनों के आधार पर खुद का खर्च उठा पाने में सक्षम होंगे कि क्या वो लगातार केंद्र सरकार पर ही निर्भर रहेंगे। ठीक है, तो उनकी आर्थिक और सामाजिक व्यवहार्यता, वायबिलिटी को जो है प्राथमिकता दिए जाने की जरूरत है। ठीक, और कौन से राज्य का गठन किया जाना है, कौन से राज्य का गठन नहीं होना है, इसमें स्पष्ट प्रकार के मानदंड होने चाहिए, क्लियर प्रकार के जो है मानदंड हो और सुरक्षा उपाय किए जाने की आवश्यकता है। ठीक, इसके अलावा धर्म के आधार पर की जाने वाली मांगे, निर्जाति या जाति के आधार पर की जाने वाली मांगे, भाषा के आधार पर की जाने वाली मांगे या बोली के आधार पर की जाने वाली मांगों के बजाय हमें विकास के मुद्दे को ध्यान देना होगा, हमें जो है विकेंद्रीकरण के मुद्दे को महत्व देना होगा और साथ ही साथ उन क्षेत्रों में सुशासन को, बेहतर प्रकार के गवर्नेंस को हम सुनिश्चित कर सकें, इसको भी जो है हमें वैध रूप से यानी महत्वपूर्ण रूप से ध्यान रखने की आवश्यकता है। ठीक, अगर मान लीजिए किसी प्रकार के जनजातीय क्षेत्र में हम सत्ता का संकेंद्रण देख रहे हैं, अगर मान लीजिए राज्यों को लग रहा है या फिर स्वायत्त जिला परिषद आदि को लग रहा है कि उनको व्यापक रूप से जो है अधिकार नहीं दिए गए हैं, सत्ता का संकेंद्रण हो रहा है, ठीक, भ्रष्टाचार की स्थिति देखी जा रही है, प्रशासनिक अक्षमता आदि देखी जा रही है, पुअर गवर्नेंस आदि देखा जा रहा है, तो इन सब का इलाज किया जाना चाहिए, इन सब को उपाय किया जाना चाहिए। केवल हर किसी को नए मांग के आधार पर, नए राज्य की मांग के आधार पर स्वीकार किया जाना सही नहीं है। ठीक है, तो ये कुछ ऐसे बिंदु हैं जो आप बता सकते हैं, दे सकते हैं। जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि क्या नए राज्यों का गठन किया जाना चाहिए, क्या भाषा के आधार पर, धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, निर्जाति के आधार पर, बोली के आधार पर नए राज्यों का गठन करना सही है, आप अपने विचार प्रस्तुत करें, तो ये पॉइंट्स जो हैं वो आप बता सकते हैं। ठीक, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। ठीक है, चलिए अब हम बात कर रहे हैं दूसरे टॉपिक की। दूसरा जो हमारा टॉपिक है वो एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था संगठन से संबंधित है जिसका नाम है FATF, Financial Action Task Force, या इसे हिंदी में कहते हैं वित्तीय कार्रवाई कार्य बल। ठीक है, FATF इसे शॉर्ट में कहा जाता है। ठीक, अब ये चर्चा में क्यों है भाई? तो ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि आज के द हिंदू में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है, और ये इसलिए प्रकाशित हुई है क्योंकि भारत का जो है एक म्यूचुअल इवैल्यूएशन होना है। क्या होना है? भारत का एक म्यूचुअल इवैल्यूएशन होना है। अब ये म्यूचुअल इवैल्यूएशन क्या है? तो भारत जो है 2010 में FATF का सदस्य बना। ठीक है, भारत जो है 2010 में FATF का सदस्य बना और मुख्य रूप से हम ये देखेंगे कि FATF किन क्षेत्रों में काम करती है? तो यह जो है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के क्षेत्र में काम करती है, यानी मनी लॉन्ड्रिंग ना हो इसको अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्तर पर रोकने का प्रयास करती है। और दूसरा terrorist financing, combating terrorist financing, यानी आतंकी वित्तीयन को रोकने के लिए काम करती है। ठीक है, तो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग इनके लिए काम करती है। और जो भी दुनिया भर के देश हैं, ठीक, उन सभी देशों से जो है यह अपेक्षा की जाती है कि आप अपने देश के जो कानून हैं, आप अपने देश के जो आप कह सकते हैं जो पूरा आपका प्रशासनिक ढांचा है, जो अधिकारी तंत्र है, जो आपके कानून, नियम कानून विनियमन है, जो पूरी न्यायिक ढांचा वगैरह है, उसको इस प्रकार से बनाएं, वित्तीय व्यवस्था वगैरह उसको इस प्रकार से बनाएं कि आपके क्षेत्र में से, आपके देश में से किसी भी प्रकार की मनी लॉन्ड्री की गतिविधि ना हो, किसी प्रकार की आतंकी वित्तीयन की गतिविधि ना हो। और इसके लिए समय-समय पर जो है देशों का मूल्यांकन किया जाता है, जिसे म्यूचुअल इवैल्यूएशन कहा जाता है। ठीक है, देशों के साथ सहयोग करके उनके कानून, विधि व्यवस्था आदि का इवैल्यूएशन किया जाता है। इस बात को परखा जाता है कि क्या वास्तव में FATF के मानकों के अनुसार आपके देश के कानून सही हैं अथवा नहीं, अथवा इसमें किसी प्रकार के सुधार की आवश्यकता है। ठीक है, तो इस साल के अंत में जो है भारत का एक म्यूचुअल इवैल्यूएशन होना प्रस्तावित है। इससे पहले जो भारत का म्यूचुअल इवैल्यूएशन होना था वो कोरोना के चलते लेट हो गया था, और भारत अभी उम्मीद कर रहा है कि हो सकता है कि नवंबर तक, ये जो नवंबर आने वाला है, नवंबर तक जो है भारत का म्यूचुअल इवैल्यूएशन होगा, जिसकी रिपोर्ट पर अगले साल जो FATF की बैठक होगी जून में, उस पर जो है वार्ता की जाएगी। ठीक है, जून 2024 में, नवंबर में होगा तो जून में बैठक होगी। ठीक, तो इसके माध्यम से जो है भारत में किस प्रकार का धन शोधन रोधी ढांचा है, भारत आतंकवाद विरोधी वित्त पोषण ढांचे को और बेहतर किस प्रकार से कर सकता है, इसके संदर्भ में जो है FATF कार्य करेगा और भारत भी इसको लगातार सहयोग प्रदान कर रहा है। ठीक है, ये तो बेसिक बात हुई। अब सबसे बड़ी बात जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा वो ये है कि FATF क्या है, ये किस लिए काम करती है। तो बहुत सरल तरीके से अगर मैं आपको बताऊं, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया, तो जो FATF है वो एक ऐसा संगठन है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो मनी लॉन्ड्रिंग की गतिविधि देखी जाती है, मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है उस पर भी हम बात करेंगे, और जो टेररिस्ट फाइनेंसिंग की जो गतिविधि देखी जाती है वह राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर से संचालित ना हो, इसको रोकने के लिए कार्य करने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। ठीक, इसकी जो स्थापना है, ठीक, वो एक अंतर सरकारी निकाय के रूप में हुई, यानी देश भर की सरकारें, दुनिया के अलग अलग देशों की सरकारें इसका जो है भाग है। ठीक, इसकी स्थापना 1989 में पेरिस में की गई थी जी सेवन शिखर सम्मेलन के दौरान। और मुख्य रूप से जो इसका शुरुआती कार्य था वो था कि मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ आप जो है कुछ नीतियों को विकसित करें, और इस रूप में यह एक नीति बनाने वाली संस्था के रूप में देखी गई, यानी ये कुछ पॉलिसी रिकमेंडेशन करती है। ठीक है, ये कुछ पॉलिसी बताएगी, पॉलिसी को क्या करेगी, अनुशंसित करेगी कि आप जो है अपने देश के कानूनों को, ठीक, आप अपने देश के कानूनों को, आप अपने देश के नियमों को, आप अपने देश के विनियमों को, ठीक है, रेगुलेशन, रूल्स एंड रेगुलेशन आदि को इस प्रकार से बनाएं कि आपके देश से मनी लॉन्ड्रिंग की गतिविधि संचालित ना हो। ठीक, और बाद में धीरे धीरे इसके जो ज्यूरिसडिक्शन है, इसका जो अधिदेश है, मैंडेट है, उसको बढ़ावा दिया जाता रहा। ठीक है, तो इसका उद्देश्य क्या है, मुख्य रूप से कुछ पैरामीटर्स बनाती है, मानक बनाती है, स्टैंडर्ड्स बनाती है। और स्टैंडर्ड्स किसके संदर्भ में है, तो मनी लॉन्ड्रिंग के संदर्भ में है, टेररिस्ट फाइनेंसिंग के संदर्भ में है। और साथ ही ये देशों से भी अपेक्षा करती है कि आप उन स्टैंडर्ड्स का बेहतर प्रकार से क्रियान्वयन करेंगे। ठीक है, आप अपने देश में मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के लिए बेहतर कानूनी ढांचा बनाएंगे, नियामक ढांचा बनाएंगे और उसको संचालित करने वाला ढांचा बनाएंगे। इसके अलावा टेररिस्ट आदि के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली का जो दुरुपयोग आदि किया जाता है, इससे बचने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर अगर मान लीजिए किसी प्रकार की कोई लूप होल्स वगैरह हैं, कमजोरियां वगैरह हैं, तो उनको पहचान करने का ये काम करेगी। और हाल ही में इसके द्वारा वर्चुअल करेंसीज, क्रिप्टो करेंसीज आदि पर भी कार्य करना शुरू किया गया है। ठीक है, तो ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है किस प्रकार से इसका जो मैंडेट है वो लगातार विस्तृत होता रहा है। ठीक है, अब इसके मैंडेट को विस्तार किए जाने के संदर्भ में जो टेररिस्ट फाइनेंसिंग है, आतंकी वित्त पोषण है, उस आतंकी वित्त पोषण को रोके जाने के लिए जो है मुख्य रूप से 9/11 की जो घटना अमेरिका में देखी गई, ठीक है, अमेरिका में 2001 में जो 9/11 की आतंकवादी हमले देखे गए, उसके बाद से जो इसका विस्तार है वो लगातार देखा गया है। ठीक है, तो अमेरिका में जो 2001 में 11 सितंबर के आतंकी हमले देखे गए, उसके बाद जो दुनिया भर के आतंकवादियों को जो विविध स्रोतों से वित्त मिलता है, फाइनेंस मिलता है, उस फाइनेंस को रोका जा सके, इसके लिए भी जो है FATF कार्य करने लगा। ठीक है, ताकि आतंकवादी वित्त पोषण को रोका जा सके, उनको किसी प्रकार का धन या वित्तीय सहायता प्रदान करने से रोका जा सके। और इसमें जो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है, सामूहिक विनाश के हथियार, ठीक है, उसे कहते हैं WMD, weapons of mass destruction, सामूहिक विनाश के हथियार, जैसे कि मान लीजिए बायोलॉजिकल वेपन हो गए, केमिकल वेपन हो गए, इस तरीके के वेपन्स भी कोई देश ना बना सके, इसके लिए उसके पास पैसा ना आ पाए, चाहे वो देश हो, चाहे वो मान लीजिए कोई आतंकी संगठन हो, चाहे कोई मान लीजिए गैर सरकारी इकाई हो, कोई भी हो, उसको जो है इस प्रकार की वित्त पोषण ना मिले, इसके लिए भी ये काम करती है। ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? पेरिस में है और मुख्य रूप से इसका जो मुख्यालय है वो आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD के मुख्यालय में अवस्थित है। ठीक है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अब यहाँ पे कुछ और डिटेल्स हैं, जैसे कि FATF में कितने सदस्य हैं, तो वर्तमान में इसमें जो सदस्य संख्या है वो 39 है, जिसमें 37 जो है इंडिविजुअल राज्य हैं, प्लस दो जो है संगठन है। ठीक है, सैंतीस देश हैं, दो संगठन हैं। दो संगठन कौन से हैं? तो यूरोपियन कमीशन, यूरोपियन आयोग और खाड़ी सहयोग परिषद जीसीसी। ठीक है, तो 37 प्लस 2, 37 कंट्रीज, इंडिविजुअल कंट्रीज प्लस 2 मतलब हो गया क्षेत्रीय संगठन। ठीक, ये चीज ध्यान रखेंगे। अब क्वेश्चन यहाँ पे यह भी उठता है कि क्या भारत FATF का सदस्य है? तो बिल्कुल है भाई, शुरू में ही बताया। भारत 2006 में जो है इसका एक पर्यवेक्षक बना था, ऑब्जर्वर बना था, और 2010 में जो है भारत इसके पूर्णकालिक सदस्य के रूप में शामिल हुआ। नंबर याद रखने की जरूरत नहीं है, बस इतना ध्यान रखेंगे भारत 2010 में इसमें शामिल हुआ, यानी भारत इसका सदस्य है लेकिन संस्थापक सदस्य नहीं है। ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, क्या भारत इसका संस्थापक सदस्य है? तो नहीं, ये जो है इसका भारत एक पूर्णकालिक सदस्य है। ठीक है, ये चीज आपको समझ में आई। अब यहाँ पे दो बातें मैं आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा, जिसमें पहली चीज होती है मनी लॉन्ड्रिंग और ये किस तरीके से काम करती है। ठीक है, तो मनी लॉन्ड्रिंग को हिंदी में कहते हैं धन शोधन। क्या कहते हैं? मनी लॉन्ड्रिंग को हिंदी में कहते हैं धन शोधन। धन शोधन का मतलब क्या हुआ? तो लॉन्ड्री का मतलब होता है गंदे कपड़ों को धोना। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब क्या हो जाएगा? गंदे मनी को धोना। यानी मनी लॉन्ड्रिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से डर्टी मनी को क्या किया जाता है? धोने का प्रयास किया जाता है। अब इसका मतलब क्या हुआ? क्या नोट गंदे हो गए तो उसको वॉशिंग मशीन में धोएंगे, हाथ से धोएंगे? तो ऐसा नहीं है। डर्टी मनी का मतलब यह हुआ कि ऐसी मनी जिसको डर्टी सोर्सेज से कमाया गया हो। मान लीजिए आपने किडनैपिंग करके कमाया, हत्या करके, मर्डर करके कमाया, मान लीजिए आपने जो है टेररिस्ट गतिविधि करके कमाया, बैंक लूट के कमाया, ठीक, या ऐसे सोर्सेज से कमाया जिसको आप रिवील नहीं कर सकते, ठीक, तो ऐसे सोर्सेज से कमाए हुए धन को, जो एक प्रकार का ब्लैक मनी हो गया, डर्टी मनी हो गया, उस प्रकार के धन को आप इस प्रकार से दर्शाने का प्रयास करेंगे मानो वो वैध स्रोत से कमाया गया हो। ठीक है, उसको इन्वेस्टमेंट के रूप में दर्शाया जा सकता है, उसको जो है आपकी खुद की आय के रूप में दर्शाया जा सकता है, या फिर ऐसी गतिविधियां की जाएंगी कि उसके माध्यम से आप अपनी डर्टी सोर्सेज को छुपाकर उसको वैध स्रोतों से आया हुआ दर्शा सकें। ठीक है, तो मनी लॉन्ड्रिंग क्या हो गया? मनी लॉन्ड्रिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से नाजायज स्रोतों से या गलत स्रोतों से कमाए गए धन को, जिसे डर्टी मनी कहा जाता है, उस डर्टी मनी को वैध स्रोतों से कमाया हुआ दर्शाया जाता है। ठीक है, यहाँ पे लिख सकते हैं मनी लॉन्ड्रिंग एक ऐसा तरीका है जिसमें अपराधियों आदि के द्वारा इसका प्रयोग करके जो इलीगल ओरिजिन से कमाई गई धन है, ठीक है, अवैध तरीकों से कमाया गया धन है, उसको किस तरीके से किया जाता है, तो इस तरीके से उसे दर्शाया जाता है विविध प्रकार के कमर्शियल ट्रांजैक्शंस आदि करके कि मानो वो वैध स्रोत से आया हो। ठीक है, आपने एक वैध गतिविधि करके कमाया हो। ठीक है, बहुत सारे तरीके हैं उसके। ठीक है, और इसका मोटिव क्या है? मोटिव यह है कि आप इस तरीके से उसे दर्शा सकें कि आपकी जो ब्लैक मनी है, ठीक है, आपकी जो ब्लैक मनी है या आपकी जो डर्टी मनी है, आपकी जो ब्लैक मनी है या आपकी जो डर्टी मनी है, उसको आप व्हाइट रूप में दर्शा सकें। ठीक है, ताकि आप उसे खर्च सकें, खुल्लम खुल्ला खर्च कर सकें। और इसके लिए बहुत सारे तरीके होते हैं। ठीक है, इन तरीकों पे भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, प्रारंभिक परीक्षा में भी, मुख्य परीक्षा में भी। जैसे कि आप जो है ऐसे इनवॉइस बनवाएंगे, ऐसे जो है कागज पत्र बनवाएंगे, उन कागज पत्रों में आप दिखाएंगे कि भाई आपने ये सामान बेचा तो इससे इतनी आय हुई। हो सकता है वो सामान जो है आपने सौ रुपए में बेचा हो, आप उसे दर्शाएं कि एक हजार रुपए में बेचा, तो नौ सौ रुपए क्या हुआ, जो डर्टी सोर्स से कमाई गई कमी है, मनी है, उसको वैध दिखा दिया। ठीक है, तो जो इनवॉइसेस वगैरह होते हैं, जो बिल्स वगैरह होते हैं, उनको मैनिपुलेट करके उनको कम ज़्यादा दिखा के जो है इसको एडजस्ट कर लिया जाता है। इसके अलावा आप जो है खोखा कंपनी बना सकते हैं, खोखा कंपनी, ठीक, खोखा कंपनी या उसे कहते हैं हिंदी में, अंग्रेजी में शेल कंपनी। शेल कंपनी या खोखा कंपनी का मतलब क्या हुआ, एक ऐसी कंपनी जो केवल और केवल कागजों पे होती है। ठीक है, वो किसी प्रकार के उत्पादन में गतिविधि नहीं करती है, किसी प्रकार का प्रोडक्शन आदि नहीं करती है, केवल दिखाने के लिए बनाई जाती है और उसमें पैसा इधर से उधर किया जाता है, लेन देन उससे किया जाता है ताकि हम ब्लैक मनी को या डर्टी मनी को वैध स्रोतों से आया हुआ दर्शा सकें। ठीक, हम इसमें एफडीआई रूट का सहारा ले सकते हैं, यानी हम एक ऐसे देश से आते हुए देश को, एक ऐसे देश से आते हुए पैसे को दर्शाएंगे जो टैक्स हेवन कंट्रीज हैं। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए बरमूडा देश से, मान लीजिए मॉरिशस से, मान लीजिए लिचेंस्टीन से, ये कुछ ऐसे देश हैं जहां पर आप निवेश करें या पैसा लगाएं तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। तो लोग क्या करते हैं, विभिन्न रूट से वो पैसा जो है उन देशों में जाकर निवेश कर देते हैं और वहां से दोबारा घूम के पैसा जो है कहाँ पे आता है, तो भारत जैसे देशों में आता है। यानी आप अपना पैसा यहाँ पे कमाए, उसको ले गए वहां पे मॉरिशस में, मॉरिशस से वापस घूम के राउंड ट्रिपिंग जिसे कहते हैं, राउंड ट्रिपिंग होकर जो है वो भारत में आता है। ठीक है, तो एफडीआई रूट के माध्यम से भी मनी लॉन्ड्रिंग को व्हाइट दिखाया जा सकता है। इसके अलावा जो है आप फेक एक्सपेंडिचर कर सकते हैं, एक ऐसे एक्सपेंडिचर जो वास्तव में हुए ही नहीं। ठीक है, आपने कागजों पे ही एम्प्लॉयज को हायर कर दिया, उनकी सैलरी स्लिप दिखा रहे हैं जो वास्तव में है ही नहीं।
ठीक, इसके अलावा जो है आप ऐसा बिजनेस कर सकते हैं जो कैश इंसेंटिव होता है, जैसे कि मान लीजिए आपने होटल खोल लिया, ठीक, कसिनो खोल लिया, गैम्बलिंग का जो है गैम्बलिंग का सेंटर खोल लिया जहां पे गैम्बलिंग वैध हो, वहां से आने वाले पैसे को भी आप जो है दर्शा सकते हैं कि हमने ये गतिविधि करके किया है। ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे तरीके होते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये उठता है कि जो मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जो डर्टी मनी है या जो ब्लैक मनी है उसको जो एक प्रकार का फिनेंशियल ट्रांजैक्शन किस तरीके से किया जाता है, उसमें किस तरीके से पैसे को छुपाने की कोशिश की जाती है, तो उसमें एक पूरा कॉम्प्लेक्स तरीका होता है, ठीक है, फिनेंशियल ट्रांजैक्शन का, जिसको कई उसके चरणों की, कई साइकिल्स की उसकी पहचान की गई है। ठीक है, उसको कहा जाता है प्लेसमेंट, दूसरा होता है लेयरिंग, ठीक है, प्लेसमेंट, दूसरा होता है लेयरिंग और तीसरा होता है इंटीग्रेशन। ठीक है, तीन चरण होते हैं उसके। सबसे पहला चरण क्या है कि आपने जो गलत तरीकों से कमाया गया धन है, कलेक्शन ऑफ डर्टी मनी, उसको इकट्ठा कर लिया, अब आपके पास पैसा आ गया। अब उसको क्या करना है, आपको वित्तीय सोर्स है, बैंक में डालना है। ठीक है, तो उसको प्लेस करेंगे। प्लेस करने का मतलब क्या हो गया कि आपका जो फिनेंशियल सिस्टम है, वित्तीय तंत्र है, उसमें आपकी डर्टी मनी एंटर करेगी। कैसे एंटर कर सकती है? मान लीजिए आपके पास एक करोड़ रुपए हैं, ठीक है, एक करोड़ सीधा सीधा तो डाल नहीं सकते, तो हो सकता है कि आप कुछ फेक अकाउंट्स बनवा लें। ठीक है, आपने आपके आपके नौकरानी के नाम पे, नौकर के नाम पे, कोई किसी रैंडम व्यक्ति का जो है डिटेल्स लेके आपने अकाउंट बना लिया, उसको पता भी नहीं है, और उसके नाम पे पैसा जमा कर दिया। और मनी जो है छोटी छोटे अमाउंट, मान लीजिए सौ रुपये, दो सौ रुपये, एक हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, ताकि वो टैक्स के दायरे में ना आए, और उसको जो है आप उसको इंटीग्रेट कर दिए। फिर उसके बाद आप उसको लेयरिंग करेंगे, यानी उसको घुमाएंगे, पैसा घुमाना जिसे कहते हैं, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, दूसरे से तीसरे में, तीसरे से चौथे में, फिर चौथे से पहले में आ गया, फिर पहले से तीसरे में चला गया, तीसरे से पांचवें में चला गया। ठीक इस तरीके से घूम घूम के पैसा, मतलब कोई जांच भी करने जाएगा तो उसे लगेगा कि पता नहीं कितनी जगह से पैसा घूमा है, और मनी की मात्रा भी बहुत ज्यादा नहीं होगी, सौ सौ रुपए में मान लीजिए घुमा रहे हैं पैसा, और आपके पास अकाउंट बहुत सारे हैं, तो इससे पता कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ठीक है, तो ट्रांसफर करेंगे विविध प्रकार के बैंक अकाउंट्स में, उसमें घरेलू बैंक भी हो सकते हैं, विदेशी बैंक भी हो सकते हैं। भारत से आपने पैसा ट्रांसफर कर दिया मान लीजिए मॉरिशस, मॉरिशस से पैसा अमेरिका, अमेरिका से बरमूडा, बरमूडा से लिचेंस्टीन, लिचेंस्टीन से स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड से फिर मॉरिशस, मॉरिशस से फिर भारत। पता चला घूमता ही जा रहा है पैसा, आपको समझ में नहीं आ रहा। कोई टैक्स अथॉरिटी अगर जानना चाहता है तो पूरा कंफ्यूज हो जाएगा, वो जान ही नहीं पाएगा। ठीक है, तो इससे क्या होगा कि पूरा पैसा घूम जाता है, उसकी लेयरिंग करके पूरा पैसा घुमा देते हैं, और इस तरीके से घुमाएंगे कि आपको पता ही नहीं चल पाएगा कि पैसे का ओरिजिन कहाँ से था, कहाँ से कमाया गया, किस तरीके से आया। और फिर उसके बाद जो है हम उसको क्या करेंगे, आगे चलकर उसको फाइनेंशियल सिस्टम में इंटीग्रेट कर लेंगे, अकाउंट से पैसा निकाल लेंगे और इसको खर्च कर लेंगे। उससे कोई लग्जरी एसेट्स भी खरीद सकते हैं, फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट निवेश भी कर सकते हैं, कोई कमर्शियल इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। ठीक, और वो इस तरीके से आता हुआ दिखाई देगा कि मानो वैध स्रोत से आ रहा हो, तो इससे क्या होगा, पूरी प्रक्रिया से, इस पूरी साइकिल से जो है मनी लॉन्डर हो जाती है और ये जो है भारत जैसे देशों के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक बहुत बड़ा खतरा है जिसका निवारण किए जाने की आवश्यकता है। और इसके लिए FATF काफी महत्वपूर्ण बॉडी है, आपसे इस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, चलिए अब हम बात करने जा रहे हैं मनरेगा पे। सबसे पहले तो ये चर्चा में क्यों है इसे देख लेते हैं। तो आज के न्यूज़पेपर में द हिंदू में इससे संबंधित रिपोर्ट प्रकाशित हुई है और इस बात को दर्शाया गया है कि किस प्रकार से मनरेगा के समक्ष कुछ चुनौतियां हैं। जैसे कि जो ये वित्त वर्ष हमारा चल रहा है, ठीक है, कौन सा वित्त वर्ष चल रहा है, तो दो हज़ार बाईस तेईस, दो हज़ार बाईस तेईस वित्त वर्ष जो है वो 1 अप्रैल 2022 से शुरू हुआ और 31 मार्च 2023 तक चलेगा। तो इस वित्त वर्ष में लगभग एक महीने के आसपास बचा है, तो एक महीने से थोड़ा सा अधिक का समय बचा हुआ है। इसके बावजूद केंद्र सरकार ने जो मनरेगा के लिए राशि निर्धारित कर रखी थी, जो हमारा आप कह सकते हैं एक योजना है जिसका नाम है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, इसके तहत जो पैसा रख रखा था, पैसा जो है कहा था कि अलॉट करेंगे स्टेट्स को, उसके मटीरियल एस्पेक्ट के तहत, ठीक है, उसके मटीरियल एस्पेक्ट के तहत 14 राज्यों का बहुत सारा पैसा बकाया है। इसकी संख्या क्या है, तो छह हजार एक सौ सत्तावन करोड़ रुपए अभी भी बकाया है। ठीक है, जिसको किसके लिए दिया जाना है, तो मजदूरी के लिए दिया जाना है, वेजेस के लिए दिया जाना है और मटेरियल कॉस्ट के लिए, निर्माण सामग्री के लिए इसका भुगतान किया जाना है। ठीक, अब अगर मान लीजिए राज्य सरकार को जो है खर्च करना है और इसके लिए वो निर्भर है केंद्र सरकार पे, केंद्र सरकार ने पैसा दिया नहीं तो क्या होगा, इसका एक डोमिनोज इफेक्ट होगा, यानी एक से दूसरे पे प्रभाव, दूसरे से तीसरे पे, तीसरे पे चौथे पे, तो एक डोमिनोज इफेक्ट देखा जाएगा, जिससे पूरी जो मनरेगा की जो आप कह सकते हैं आपूर्ति श्रृंखला है, सप्लाई चेन का पूरा मैकेनिज्म है, वो टूट जाएगा। ठीक, आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे, राज्य वगैरह पेमेंट नहीं कर पाएंगे, तो जो विक्रेता सामग्री है, जो भी सामग्री खरीदी जानी है, उसको देने से वो इनकार कर देगा जो बेचने वाला है। ठीक, जो आप मान लीजिए कोई नई साइट्स पे काम शुरू करना चाहते हैं, उसको खोलना मुश्किल हो जाएगा। और इस पूरी निगरानी कार्यतंत्र में जो महिलाओं की भूमिका है पर्यवेक्षकों के रूप में, उनको भी वेतन मिलने में काफी लेट हो सकता है, क्योंकि उनको वेतन भी इसी मटीरियल एस्पेक्ट से दिया जाना है। ठीक है, इसी बात को लेकर बहुत चिंताएं जाहिर की जा रही हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि हाल के वर्षों में मनरेगा ने जिस प्रकार से ग्रामीण विकास में या फिर एक इनकम के सोर्स के रूप में, एक सेफ्टी नेट के रूप में, विशेष रूप से कोरोना के काल में जो ग्रामीण मजदूरी करने के इच्छुक वगैरह थे, उनको जिस तरीके से सहायता की है, उसके अनुपात में मनरेगा के साथ उस प्रकार की जस्टिस नहीं हुई है। और जो बजट की घोषणा की गई है उसमें जो मनरेगा के लिए आवंटन है वो बहुत कम है। जैसे कि कहा जा रहा है कि साठ हजार करोड़ रुपए मनरेगा कार्यक्रम के लिए आवंटित जो किए गए हैं, उसमें जितने लोग रजिस्टर्ड हैं, जितना जॉब सीख कर रहे हैं, जितना जॉब चाह रहे हैं, उनको कहा गया है कि आप 100 डेज का रोजगार देंगे, लेकिन इस धनराशि से केवल और केवल आप 20 दिन का गारंटी युक्त कार्यक्रम, 20 दिन का ही रोजगार आप दे पाएंगे। क्यों? क्योंकि पहले से ही बहुत सारा पैसा पेंडिंग है और पेंडिंग पैसा देने के बाद जो राशि बचेगी उससे केवल आप 20 दिन का ही कार्य दे पाएंगे। ठीक है, इसके अलावा आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि अगर धनराशि बढ़ाई भी जाती है, जैसे कि विशेषज्ञों का कहना है कि अगर आप सभी जॉब धारकों को जो भी जॉब चाह रहे हैं मनरेगा के तहत, उनको 100 दिन का गारंटी युक्त रो, रोजगार देने की बात तो आप छोड़ दीजिए, अगर मैं 20 का भी दुगना कर दूं, अगर उनको 40 दिनों के काम का भी आश्वासन देना है तो कम से कम मनरेगा के हेड के तहत लगभग सवा लाख करोड़ रुपए, एक दशमलव दो चार लाख रुपए करोड़ रुपए जो है आवंटित किए जाने की आवश्यकता है। ठीक है, और ये उस स्थिति में है जब पहले से ही कुल मिलाकर सत्रह हजार करोड़ रुपए की देनदारियां लंबित हैं, यानी केंद्र सरकार को राज्यों को देना है। तो कुल मिलाकर आगे आने वाले टाइम में देखा जाएगा कि मनरेगा में काम मांगने वाले ज्यादा होंगे और उनको जो है काम की कमी होगी। ठीक है, तो बजट में आपने कटौती की, इसके अलावा कुछ नया प्रोविजन भी लाया जिसके माध्यम से मोबाइल एप्लीकेशन पर अब उनको उपस्थिति दर्ज करना अनिवार्य बना दिया गया है। इससे भी जो है समस्याएं आगे आने वाले समय में और जटिल होने जा रही हैं। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अब यहां से हम बात करने जा रहे हैं मनरेगा पे। सबसे पहले तो मनरेगा की फुल फॉर्म क्या है ये देख लीजिए। तो Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, ये एक विधि है, एक कानून है। ठीक है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा। ठीक है, इससे पहले नरेगा कहते थे, बाद में नाम हो गया मनरेगा। ये दुनिया के सबसे बड़े कार्य गारंटी कार्यक्रमों में से है। ठीक है, इसको इस तरीके से कहा जाता है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये काम करने का कानूनी अधिकार देने वाला अधिनियम है। ठीक है, विधिक अधिकार देता है आपको कि 100 दिन का गारंटी युक्त आपको काम दिया जाएगा। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य यह है कि ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले जो वयस्क लोग हैं, 18 प्लस जो लोग हैं, वो अगर किसी प्रकार का अकुशल शारीरिक कार्य करना चाहते हैं और वो उसको मांगते हैं तो उनको एक निश्चित तयशुदा समय में उनको काम दिया जाएगा, कम से कम साल में 100 दिन। ठीक है, तो ग्रामीण परिवार में सार्वजनिक कार्य करने का कोई इच्छुक है व्यक्ति और अकुशल शारीरिक कार्य करने की इच्छा जताता है तो उसको हर वित्तीय वर्ष में 100 दिनों के रोजगार की गारंटी दी जाएगी। ठीक है, और इसमें जो रजिस्टर्ड लोग हैं उनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। जैसे कि 2022-23 में मनरेगा के तहत 15 करोड़ से ज्यादा जो है सक्रिय श्रमिक कार्य कर रहे हैं। ठीक, इसमें मजदूरी का भुगतान भी जो है उस आधार पर किया जा रहा है कि वो एक स्टैट्यूटरी मिनिमम वेज, न्यूनतम मजदूरी हो सके, यानी इससे कम ना हो। इसके अलावा ये जो है एक डिमांड ड्रिवन, एक मांग प्रेरित योजना है, यानी आप जब काम मांगेंगे तो पंद्रह दिन के भीतर आपको काम दिया जाएगा कानूनी रूप से, और अगर ऐसा करने में सरकार विफल रहती है तो आपको बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। ठीक, हाल के वर्षों में इसमें ग्रामीण क्षेत्र की जो संस्थाएं हैं, पंचायती राज संस्थाएं वगैरह जो हैं, उनको जो है ज़्यादा शक्तियां दी गई हैं ताकि वो स्थानीय स्तर पर बेहतर प्रकार के कामों को करा सके। ठीक है, तो ये डिसेंट्रलाइज योजना के रूप में काफी महत्वपूर्ण हो गई है। ठीक, जिसमें पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस, जो पंचायती राज संस्थाएं हैं, उनको महत्वपूर्ण भूमिका दी गई है। और इससे क्या हो रहा है कि जो यहाँ पे केंद्रीकरण नहीं होगा, इसको काट के कर लीजिएगा विकेंद्रीकरण। इससे क्या है कि विकेंद्रीकरण, ठीक, डिसेंट्रलाइजेशन की प्रक्रिया जो है सशक्त हो रही है। केंद्रीकरण नहीं है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, विकेंद्रीकरण है। डिसेंट्रलाइजेशन प्रोसेस जो है उसको सशक्त बनाने का प्रयास किया गया है। ठीक, वो कैसे? तो इसमें जो कामों की जो सिफारिश करने का अधिकार है वो स्थानीय स्तर पर ग्राम सभाओं को दिया जाता है और कामों का 40% से लेकर 50% तक उनके द्वारा ही निष्पादित किया जाता है, यानी वही उसको संचालित करते हैं। ठीक है, ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके अलावा देखिए, ये वाला जो चित्र है उसमें इस बात को दर्शाया गया है कि किस प्रकार से मनरेगा की जो भूमिका है वो सतत विकास लक्ष्यों को पूरा करने में महत्वपूर्ण है। ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, सतत विकास लक्ष्य। सतत विकास लक्ष्य के बारे में मैं उम्मीद करता हूं आपको पता होगा। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संयुक्त राष्ट्र के द्वारा इनको घोषित किया गया है और इसके माध्यम से हम कुछ महत्वपूर्ण लक्ष्यों को प्राप्त करना चाहते हैं ताकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर महत्वपूर्ण रूप से विकास हो सके, देश अपने समुदायों के लिए, लोगों के लिए काम कर सके। जैसे कि इसके माध्यम से जो इसका पहला वाला जो सतत विकास लक्ष्य का जो लक्ष्य है, गोल नंबर एक, उसके माध्यम से गरीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है, यानी नो पावर्टी, ये इसके माध्यम से पूरा होता है। इसके अलावा इसमें जो है भुखमरी के निवारण की बात की गई है, गोल नंबर टू, ये इससे पूरा होता है। इसमें जो है जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले जो लोग हैं उनका स्वास्थ्य बेहतर हो सके, इसको लक्षित किया गया है। ठीक, इसके अलावा एजुकेशन बेहतर हो सके, क्वालिटी एजुकेशन हो सके, इसको बेहतर किया गया है। इसके अलावा इसमें लैंगिक समता भी है, क्योंकि इसमें महिलाओं को रोजगार दिए जाने का प्रावधान किया गया है। ठीक है, महिला रोजगार को बढ़ावा दिए जाने का प्रावधान किया गया है। ठीक, इसमें जो कार्य की दशाएं हैं, कार्यस्थल हैं, वो बेहतर होने चाहिए ताकि आर्थिक समृद्धि आदि को बढ़ावा मिले। ठीक, इसके माध्यम से ग्रामीण क्षेत्र के विकास के तहत जो कच्चे माल आदि की सप्लाई है वो ग्रामीण क्षेत्रों से शहरी क्षेत्रों में होगी, जिससे गोल नंबर नाइन पूरा होगा, यानी औद्योगिक विकास, नवाचार को बढ़ावा और अवसंरचनात्मक विकास।
इसके अलावा इसमें असमानता को कम करने का भी लक्ष्य रखा गया है, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों की आय काफ़ी कम होती है और यदि सरकारी वैधानिक गारंटी उनको प्राप्त होगी तो निश्चित ही उनको गारंटी युक्त रोजगार के माध्यम से आय में वृद्धि होगी। ठीक है, तो ये पॉइंट्स आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि कौन-कौन से सतत विकास लक्ष्य ऐसे हैं जिसकी पूर्ति जो है मनरेगा के द्वारा की जाती है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। ठीक, चलिए अब हम बात करने जा रहे हैं आधुनिक भारत की या समकालीन भारत की एक बेहद महत्वपूर्ण पर्सनैलिटी के बारे में, जिनका नाम है बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। अब ये चर्चा में क्यों है? तो ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि आज की पत्र सूचना कार्यालय में जो खबर प्रकाशित हुई है उसके तहत जो भारत की प्रधान, भारत की जो राष्ट्रपति हैं, ठीक है, द्रौपदी मुर्मू जी, उन्होंने जो है उत्तर प्रदेश में बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी जो लखनऊ में अवस्थित है उसके दीक्षांत समारोह को, ठीक है, दीक्षांत समारोह को जो है संबोधित किया है और इससे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जो नाम है वो चर्चा में आ गया है, जो हमेशा रहता है, और इनसे संबंधित कुछ फैक्ट प्रारंभिक परीक्षा आदि में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो 13 फरवरी यानी आज के दिन लखनऊ में बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय के 10वें दीक्षांत समारोह को उन्होंने संबोधित किया और विश्वविद्यालयों से उन्होंने अपील की कि भारत में नवाचार इकोसिस्टम को, इनोवेशन को, स्टार्टअप इकोसिस्टम को बढ़ावा देने में यूनिवर्सिटीज आदि महत्वपूर्ण भूमिका निभाएं। ठीक है, तो दो टॉपिक पे क्वेश्चन बन सकता है। हमने यहाँ पे बाबा साहब पे चर्चा की है, हालांकि मेंस में आपसे स्टार्टअप इकोसिस्टम, नवाचार इकोसिस्टम, इस पे भी क्वेश्चन बन सकता है, ये भी ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगर मैं बाबा साहेब के बारे में थोड़ी सी बातें आपको बताने का प्रयास करूं तो ये एक बहुविध पर्सनैलिटी थे, यानी बहुत सारी कहा जाता है बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे। ये जो है समाज सुधारक भी थे, ये जो है ज्यूरिस्ट न्यायविद भी थे, इकोनॉमिस्ट भी थे, लेखक भी थे, वो जो है बहुभाषाओं को जानने वाले थे, विद्वान थे, विविध धर्मों के विचारक थे। ठीक है, पर्सनैलिटी। इसके अलावा इनका जन्म जो है 1891 में हुआ था महू में, जो मध्य प्रांत यानी मध्य प्रदेश में है। ठीक, सबसे ज़्यादा जो इन्हें लोकप्रियता हासिल हुई है वो भारतीय संविधान के जनक के रूप में हासिल हुई है। साथ ही ये भारत के पहले कानून मंत्री यानी विधि मंत्री भी थे। ठीक, इसके अलावा भारत में जो संविधान निर्माण हुआ उसकी मसौदा समिति के ये अध्यक्ष थे, यानी ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे, यानी संविधान के निर्माण में इनकी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका थी। इसके अलावा ये एक प्रसिद्ध राजनेता थे जिन्होंने दलितों के लिए और सामाजिक रूप से अन्य पिछड़े वर्गों के साथ ही महिला आदि के अधिकारों के लिए भी, ठीक है, महिला आदि के अधिकारों के लिए भी जो है इन्होंने काफ़ी लड़ाइयाँ लड़ी, बहुत सारे जो है आप कह सकते हैं आंदोलन वगैरह का नेतृत्व किया। ठीक, सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण इनका योगदान है वो 1927 1927 का एक महार सत्याग्रह है, जिसके माध्यम से उन्होंने अछूतों को तालाब के पानी का उपयोग करने की अनुमति दिए जाने के संदर्भ में आंदोलन का नेतृत्व किया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। ठीक, इसके अलावा जो है इनकी कुछ और महत्वपूर्ण आप कह सकते हैं योगदान है जो आपसे क्वेश्चन बनेगा, जैसे कि इन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया। अगर आपने मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि 1930 से लेकर 1932 के काल में जो है मुख्य रूप से भारत में संवैधानिक दशोदिशा कैसे हो, ठीक, उसको तय करने के लिए जो है लंदन में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस का आयोजन किया गया था। जो सम्मेलन तो एक था लेकिन तीन चरणों में आयोजित हुआ और इन तीनों गोलमेज सम्मेलनों में बाबा साहेब के द्वारा भाग लिया गया। इसके अलावा भारत में वित्तीय योगदान के तहत जो आरबीआई का आप कह सकते हैं डेवलपमेंट है, आरबीआई का जो निर्माण है, उसमें भी जो है बाबा साहेब की काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका रही, जिसमें एक कमीशन था जिसका नाम था हिल्टन यंग कमीशन। इसके समक्ष जो है उन्होंने एक संस्था बनाने के संबंध में अपने विचार को प्रस्तुत किया जो आगे चलकर आरबीआई के रूप में सामने आया। ठीक, इसके अलावा आपसे ये पूछा जा सकता है कि कौन-कौन सी पत्रिकाएं उनके द्वारा प्रकाशित की गई, कौन-कौन सी बुक्स जो है उन्होंने लिखी, कौन-कौन से संगठन उन्होंने बताए। ठीक, तो ये बताइए। देखिए पत्रिकाएं जो उन्होंने प्रकाशित की उसमें मूक नायक महत्वपूर्ण है, <clears throat> ठीक है, पूछा जा सकता है। बहिष्कृत भारत महत्वपूर्ण है, ठीक, समता महत्वपूर्ण है और जनता महत्वपूर्ण है, ये ध्यान रखेंगे पत्रिकाएं। इसके अलावा अगर बुक्स पूछी जाए तो इसमें इंग्लिश में पुस्तकें उन्होंने लिखी थी तो इंग्लिश का नाम याद रखेंगे, जैसे कि एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, जाति प्रथा का बीजनाश, बुद्ध और कार्ल मार्क्स, ठीक, the untouchable, who are they and why they have become untouchable, अछूत कौन थे और अछूत कैसे बने, ठीक है, बुद्ध एंड his धम्म, बुद्ध और उनका धम्म, ठीक, the rise and fall of Hindu women, Hindu महिलाओं का पतन और उत्थान, ठीक, ये बुक्स हैं। जो संगठन उन्होंने बनाए उसमें बहिष्कृत हितकारिणी सभा 1923, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी 1936, इसके अलावा शेड्यूल्ड कास्ट फेडरेशन, ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो इस सब एक एक लाइन, एक एक फैक्ट जो है परीक्षा के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना है, ठीक है। चलिए अब हम बात कर रहे हैं विश्व रेडियो दिवस के बारे में। अब ये चर्चा में क्यों है, तो आज के पत्र सूचना कार्यालय में जो है इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। आज ही प्रधानमंत्री कार्यालय ने इससे संबंधित खबर प्रकाशित की है और प्रधानमंत्री जी ने आज के दिन 13 फरवरी 2023, यानी आज के दिन ही जो है विश्व रेडियो दिवस है और विश्व रेडियो दिवस के अवसर पर सभी रेडियो श्रोताओं को बधाई दी है। ठीक, और उन्होंने नागरिकों से जो है यह आप कह सकते हैं कहा है, ये जो है बोला है कि सभी नागरिक 26 फरवरी 2023 को होने वाले मन की बात कार्यक्रम के लिए सुझाव को साझा करें ताकि इसको और बेहतर बनाया जा सके। ठीक, इसके अलावा आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जब हम बात करते हैं भारत में रेडियो की तो ऑल इंडिया रेडियो महत्वपूर्ण है। ठीक, इसके अलावा दूरदर्शन के चैनल्स महत्वपूर्ण हैं। इन सब के बारे में आप ये ध्यान रखेंगे कि ऑल इंडिया रेडियो या दूरदर्शन वगैरह एक महत्वपूर्ण संस्था के अंतर्गत काम करते हैं जिसे हम प्रसार भारती के नाम से जानते हैं। ठीक है, प्रसार भारती। इस प्रसार भारती पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये चर्चा में इसलिए है क्योंकि हाल ही में भारत में मुख्य रूप से रेडियो ब्रॉडकास्टिंग वगैरह को और बेहतर बनाने के लिए जो केंद्र सरकार है उसने एक महत्वपूर्ण योजना को स्वीकृति प्रदान की है जिसका नाम है बाइंड स्कीम। ठीक है, क्या नाम है? बाइंड स्कीम। अब ये बाइंड स्कीम क्या है इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं। तो देखिए, बाइंड स्कीम का फुल फॉर्म है broadcasting infrastructure and network development scheme. ठीक है, BIND, broadcasting infrastructure and network development scheme. ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म है। किससे संबंधित है तो देख सकते हैं ब्रॉडकास्टिंग, जो रेडियो वगैरह की ब्रॉडकास्टिंग वगैरह है उसके अवसंरचना को बेहतर बनाना, उसके नेटवर्क को बेहतर बनाना, इससे संबंधित है। और ये एक चीज आप ध्यान रखेंगे, सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट बात है कि ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। ठीक है, देखिए शब्द ध्यान दीजिएगा, इसको कहते हैं हिंदी में केंद्रीय, केंद्रीय क्षेत्रक योजना। क्या कहा जाता है? केंद्रीय क्षेत्रक योजना, सेंट्रल सेक्टर स्कीम। ये चीज ध्यान रखिएगा, शब्द इंपॉर्टेंट है। एक दूसरा शब्द है उसे कहा जाता है केंद्र प्रायोजित योजना। क्या कहा जाता है? केंद्र प्रायोजित योजना। क्या नाम है? केंद्र प्रायोजित योजना, centrally sponsored scheme. Centrally sponsored scheme और सेंट्रल सेक्टर स्कीम में विभेद क्या है, अंतर क्या है? तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम, केंद्रीय क्षेत्रक योजना में जो फंडिंग होती है वो 100% फंडिंग जो है वो केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है, पूरा पैसा केंद्र सरकार देगी। जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है उसमें केंद्र और राज्य के मध्य खर्च का जो अनुपात है वो बढ़ जाता है। ठीक है, वो 90-10 भी हो सकता है, 75-25 भी हो सकता है, 60-40 भी हो सकता है, ठीक, 50-50 भी हो सकता है, डिपेंड करता है। ठीक, केंद्रीय सेक्टर, सेंट्रल सेक्टर स्कीम, केंद्रीय क्षेत्र की योजना 100% फंडिंग जो है केंद्र सरकार करती है। केंद्र प्रायोजित योजना एक अनुपात में केंद्र राज्य के द्वारा खर्चे को वहन किया जाता है। ठीक है, ये अंतर याद रखना है। बाइंड स्कीम क्या है? तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। ठीक है, यह एक केंद्रीय सेक्टर योजना है और इसका फुल फॉर्म मैंने आपको बता दिया, प्रसारण अवसंरचना नेटवर्क विकास, broadcasting infrastructure and network development scheme, जो मुख्य रूप से भारत में जो आप कह सकते हैं जो डीडी के चैनल्स हैं या फिर जो है आप कह सकते हैं एआईआर है, ऑल इंडिया रेडियो आदि है, तो प्रसार भारती को उसका जो ब्रॉडकास्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका विस्तार करने के लिए, उसका उन्नयन करने के लिए, वो अपना कंटेंट ज़्यादा बेहतर कर सके, इसके विकास करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करने की एक योजना है। और इसके माध्यम से यह लक्षित किया गया है कि जो वामपंथी उग्रवाद से संबंधित क्षेत्र हैं, जो सीमा और रणनीतिक क्षेत्रों में जो प्रसार भारती की पहुंच है उसको बढ़ाया जा सके, ताकि वहां पे रहने वाले जो दर्शक हैं उनको उच्च गुणवत्ता युक्त कंटेंट यानी सामग्री प्राप्त हो सके। ठीक, इसके अलावा इसके माध्यम से जो इंफ्रास्ट्रक्चर के तहत जो विविध प्रकार के रेडियोज वगैरह काम करते हैं, ठीक है, जिसमें ए I R F M जो है उसके ट्रांसमीटरों के कवरेज के भौगोलिक जो क्षेत्रफल है उसको बढ़ाया जाएगा, उसको जनसंख्या के अनुपात में बढ़ाया जाएगा, ताकि भौगोलिक क्षेत्र के हिसाब से 66% और जनसंख्या के हिसाब से 80% तक बढ़ सके, जो वर्तमान में क्रमशः 59 और 68 है। ठीक, इसके माध्यम से उम्मीद की जा रही है कि ऐसे क्षेत्र जहां पे ब्रॉडकास्टिंग कवरेज कम है, मुख्य रूप से लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से प्रभावित क्षेत्र, सीमावर्ती क्षेत्र, सुदूर क्षेत्र, वहां पर कवरेज बढ़ेगी। ठीक, ताकि दूर दराज में रहने वाले आदिवासी लोग, वामपंथी उग्रवाद से प्रभावित लोग, सीमावर्ती क्षेत्रों में रहने वाले निवासी, उनके लगभग जो प्रसारण है उसको बढ़ावा दिया जाए और इसके लिए उनको सेट टॉप बॉक्स भी डिलीवरी किया जाना है। ठीक है, इसके माध्यम से सरकार ये उम्मीद कर रही है कि जो पब्लिक ब्रॉडकास्टिंग क्षेत्र है यानी प्रसार भारती की पहुंच है वो व्यापक होगी, आपूर्ति की निर्माता जो रोजगार वगैरह है उससे संबंधित बढ़ेगा। इसके अलावा इसमें कंटेंट आदि के संबंध में भी रोजगार को बढ़ावा दिया जा सकेगा। ठीक, अब ये प्रसार भारती क्या है, तो यहाँ पे शब्द ध्यान रखेंगे, प्रसार भारती एक संस्था है। कैसी संस्था है, तो इसे कहा जाता है सांविधिक। ठीक है, ये भी याद रखेंगे, सांविधिक, या इसे कहते हैं वैधानिक। ठीक, अंग्रेजी में इसे कहते हैं स्टैट्यूटरी।
स्टैट्यूटरी, सांविधिक वैधानिक, यानी ये एक केंद्र सरकार जो संसद में प्रस्तुत की है कानून, उसके माध्यम से बनाई गई एक संस्था है और ये देश का पब्लिक सर्विस का ब्रॉडकास्टर है। ठीक है, इसको 1997 में प्रसार भारती एक्ट के माध्यम से बनाया गया, जो दूरदर्शन है और जो ऑल इंडिया रेडियो आदि है उसके तहत आते हैं, ताकि जनता को शिक्षित किया जा सके, मनोरंजन किया जा सके और इसके लिए दूरदर्शन और आकाशवाणी को स्वायत्तता प्रदान की जा सके, वो खुद से स्वतंत्र होकर निर्णय ले सके, इसके लिए प्रसार भारती का गठन किया गया है। ठीक है, बाइंड स्कीम पूछा जा सकता है, प्रसार भारती पूछा जा सकता है, उसका महत्व पूछा जा सकता है, ये आपके लिए परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इस तरीके से इसको आप ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से आज जो है हमने current affairs की क्लास को आपके साथ संचालित किया। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि हमारे द्वारा UniExams IAS के द्वारा बहुत सारे प्रोग्राम्स वगैरह को संचालित किया जा रहा है, जिसके लिए हमने आंसर राइटिंग प्रोग्राम वगैरह को भी शुरू किया है। ऑप्शनल्स के संदर्भ में भी है, जीएस के संदर्भ में भी है। इसके अलावा यूपीपीसीएस, बीपीएससी और दूसरी स्टेट पीसीएस के लिए भी प्रोग्राम को शुरू किया है। आप जो है यदि हमारे कंटेंट को बेहतर पा रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ग्रुप्स में शेयर करें। अब कुछ और टॉपिक्स के साथ हम नेक्स्ट डे आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। धन्यवाद। Thank you all.